Very good evening to all defence aspirants. आप सभी का स्वागत है Defence Officers Academy के इस यूट्यूब चैनल पर, जहां हम हर बार की तरह आपके साथ शाम के सात बजे शेयर करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट सिलेबस के हिस्से। आज आपको जीके में एक और नया टॉपिक देखने को मिलेगा। अब तक हम जनरल नॉलेज के सेगमेंट में काफ़ी सारे इश्यूज़ को डील कर चुके हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। हम मेजरली इंडिया के बारे में जान रहे हैं और इंडिया से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको गेन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आज जो हमने टॉपिक पढ़ना है वो है MAJOR RELIGIONS OF INDIA। इससे पहले जब हमने fairs and festivals of India पढ़ा था, उस दौरान आपने देखा होगा कि हमने एक बड़ा सेगमेंट उस fairs and festivals of India का रिलीजियस फेस्टिवल्स के तौर पर कवर किया था, यानी कि Hinduism, Islam, Christianity, Buddhism, Jainism और सिखिज्म से रिलेटेड आपने बहुत सारे फेस्टिवल पढ़े थे। इसके अलावा पारसी और जूइश फेस्टिवल भी पढ़े थे, but these are not the major religions of India. The major religions of India contains Hinduism, Islam, Sikhism, Christianity, Buddhism, Jainism. Mainly there are six major religions of India. तो उनके रिलीजियस फेस्टिवल पढ़ने के बाद जहां पर आपको ग्लिम्स मिली थी रिलीजन्स की, आज हम देखेंगे भारत के रिलीजन्स को, जानेंगे इन डेप्थ तरीके से उनको इस लेक्चर में, ताकि आपकी एक अंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो सके, आपकी एक समझ बन सके, जो कि आपको एग्जाम में आने वाले किसी भी तरीके के क्वेश्चन जो कि रिलीजन से रिलेटेड हो उनको सॉल्व करने में एक बेटर पोजीशन पे रख सके। चलिए इसी सेगमेंट की शुरुआत करते हैं अपने पहले रिलीजन से, जिसका नाम है हिंदुइज्म। तो व्हाट इज हिंदुइज्म? सबसे पहले तो इस बात को ध्यान में रखिए कि इंडिया में जो रिलीजन है वो दरअसल एक ऐसा कैटेगराइजेशन है जो कि वेस्टर्न कॉन्सेप्ट के साथ आता है। ये जो रिलीजन है ये शब्द इंग्लिश का है पहली बात तो, प्लस इसकी ओरिजिन यूरोप में ही कहीं किसी दूसरी भाषा से होंगे। ये शब्द इंग्लिश का है, इसका मतलब है ये एक वेस्टर्न टर्म है। वेस्टर्न टर्म कहने का मतलब हमारे जो भारत देश से पश्चिम की तरफ जो देश हैं या फिर यूरोप के जो देश हैं, वहाँ से निकला हुआ है ये वर्ड रिलीजन। वेस्टर्न कॉन्सेप्ट जब हम कहते हैं तो मेनली यूरोप का है ये। इसी रिलीजन को because India was ruled by Britishers, जहाँ रिलीजन ये वर्ड यूज होता था, तो ब्रिटिशर्स जब भारत आए तो उन्होंने भारत को भी अंग्रेजी चश्मे से देखने की कोशिश की, यानी कि उन्होंने यहाँ उन चीज़ों को खोजने की कोशिश की जैसी उन्हें अपने देश में दिखती थी। यहाँ का वेदर बिल्कुल अलग था, यहाँ का कल्चर बिल्कुल अलग था। इसी तरीके से यहाँ का जो बिलीफ सिस्टम था, यहाँ जो लोग फेथ, जो आस्था रखते थे वो भी अलग थी। लेकिन ब्रिटिशर्स ने क्योंकि यहाँ राज किया तो यहाँ के हर एक सिस्टम को ब्रिटिश सिस्टम की तरह बनाने की कोशिश की। अब भले ही वो एजुकेशन हो, भले ही वो कल्चरल इन्फ्लुएंस हो, भले ही वो लैंग्वेज को लेकर के पैदा होने वाले बायसेस हों, या जो फेथ है, जो बिलीफ सिस्टम है, उसको लेकर के नज़रिया हो। ब्रिटिशर्स का नज़रिया भारत में भी रिलीजन तलाशने का था। British searched for a foreign concept in Indian land, that is religion. Bharat का रिलीजन क्या है <clears throat> ये तलाशने की कोशिश की थी ब्रिटिशर्स ने। <clears throat> मगर अगर हम इस दायरे से बाहर निकल करके सिर्फ भारत को फोकस में रखें और भारत में क्या चीज़ें उस समय पर थी उनको अगर देखें तो भारत में रिलीजन जैसा कोई कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता था। भारत में एग्जिस्ट करता था धर्म नाम का कॉन्सेप्ट। तो रिलीजन से बिल्कुल एक अलहदा एक दूसरी चीज है धर्मा। अक्सर because of the British influence and because of many misinterpretation, ये जो धर्म वर्ड है इसको हम इक्वेट कर देते हैं रिलीजन से, बट ऐसा नहीं है। Dharma is a purely Indian concept.
एक इंडियन कॉन्सेप्ट के हिसाब से धर्म सबसे पहले तो वो है जिसे धारण किया जा सके। धार्यते धार्यते इति धर्म। ये कहते हैं, आप लोगों के समझने के लिए बता दूं, द कोड ऑफ कंडक्ट, एक बिहेवियर करने का तरीका, एक ड्यूटी बाउंडनेस जिसके लिहाज से कोई भी इंसान अपना जीवन जिएगा, अपनी लाइफ को जिएगा, वो धर्म है उसका। And in different time periods, in different stages, in different ages, इंसान का धर्म भी बदल सकता है। एक बच्चे का धर्म क्या है, एक student का धर्म क्या है, एक पिता का धर्म क्या है, एक माता का धर्म क्या है, एक टीचर का क्या धर्म है, एक राजा का क्या धर्म है, एक प्रजा का क्या धर्म है, किसी व्यापारी का क्या धर्म है, किसी पुजारी का क्या धर्म है। दुनिया के हर एक पहलू को छूता है धर्म। इंसान के जीवन के, उसकी लाइफ के हर एक एस्पेक्ट को टच करता है धर्म। और जिस समय आप जो रोल प्ले कर रहे होते हैं उसके हिसाब से जो आपके लिए सबसे, अ, कहेंगे सूटेबल है, वो आपका धर्म है। ये है इंडिया का कॉन्सेप्ट। इंडिया कहता है कि अगर कोई बच्चा स्कूल में पढ़ रहा है तो उसका धर्म है पढ़ाई करना। जब वो खेल के मैदान पे उतरा है तो उसका धर्म है जी जान लगा करके खेलना। इसी तरीके से हर एक फील्ड में, हर एक पोजीशन में आप जिस भी काम को कर रहे होते हैं, सबसे पहले तो वो काम सही है या गलत, ये देखना आपका धर्म है। उसके बाद जो सही काम है उसको करना और जो गलत काम है उसको ना करना, ये आपका इंडिविजुअल फैसला है, यही आपका धर्म है। तो इस तरीके के धर्म का एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट इंडिया में है। ब्रिटिशर्स जब इंडिया आते हैं तो उन्हें यहाँ रिलीजन जैसा कुछ नहीं दिखता है। यहाँ उन्हें एक बुक, एक मैसेंजर ऑफ गॉड या एक तरीके की कमांडमेंट्स देने वाला कोई नहीं दिखता है। इंडिया में तो जब हम मानते हैं कि स्वयं भगवान भी अवतार लेते हैं, वो भले ही भगवान श्री राम हो, वो भले ही भगवान श्री कृष्ण हो, वो जब अवतार लेते हैं तो हम उनके साथ भी क्वेश्चंस करते हैं, हम उनके साथ भी डिबेट करते हैं, बिकॉज हम ये जानना चाहते हैं कि किसी भी चीज़ को करने के पीछे का रीज़न क्या होता है। इसलिए आप देखते होंगे कि हिंदुइज्म में एक जो प्रोमिनेंट बुक है दैट इज श्रीमद् भगवत गीता।
जिसमें श्री कृष्ण और अर्जुन के बीच की बात है, वो भी क्वेश्चन और आंसर पर बेस्ड है। तो ऐसा कॉन्सेप्ट ये सिर्फ इंडिया में या फिर इंडियन सबकॉन्टिनेंट में आपको देखने को मिल सकता था। वहीं जो ब्रिटिशर्स थे वो बाइबल, टेन कमांडमेंट्स और इन सब चीज़ों को समझते हुए अपने कल्चर का हिस्सा बनाते हुए लेकर के आए थे। तो कोई ऊंचा कोई नीचा नहीं है, दरअसल ये जीने के अलग-अलग तरीके हैं। लेकिन जब ब्रिटिशर्स इंडिया आते हैं और इंडिया में ऐसा कुछ नहीं पाते हैं तो अल्टीमेटली वो इंडिया की सोसाइटी को, इंडिया के कल्चर को एक ऐसे, अ, सांचे में, एक ऐसे स्ट्रक्चर में ढालने की कोशिश करते हैं जो कि रिलीजन से मिलता जुलता है। लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ ब्रिटिशर्स को इसके लिए जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। ब्रिटिशर्स दरअसल वो सबसे बड़ा इन्फ्लुएंस है जिसकी वजह से हिंदुइज्म एक रिलीजन के तौर पर आज हमारे द्वारा जाना जाता है। लेकिन इससे पहले भी इंडिया में बिफोर क्राइस्ट एरा में भी बहुत सारे इन्वेजन हुए, बहुत सारे आक्रमण हुए। हर एक इन्वेजन, हर एक आक्रमण इंडिया को कुछ बदलता गया और अल्टीमेटली जब दिल्ली सल्तनत या मुगल इंडिया में आते हैं तो यहाँ के कल्चर में जब वो घुल मिल जाते हैं तब भी इंडिया का जो सेंटिमेंट है वो चेंज हो जाता है। तो जो धर्म का कॉन्सेप्ट एंशिएंट था वो थोड़ा बहुत धुंधला जाता है इन सब invasions and cross culture transactions की वजह से, और इसको अल्टीमेटली फाइनल स्टेज पे पहुंचाते हैं ब्रिटिशर्स। और यही वजह है कि आज हम मेजर रिलीजन्स ऑफ इंडिया पढ़ रहे हैं, मेजर धर्मास ऑफ इंडिया नहीं पढ़ रहे हैं। इसलिए हिंदुइज्म को अब हम उसी स्ट्रक्चर में समझने की कोशिश करेंगे। हम देखेंगे कि कैसे अगर एक रिलीजियस कॉन्सेप्ट के तौर पर चीज़ों को डिफाइन किया जाए तो हिंदुइज्म कहाँ आता है। तो ये सब कुछ एक बैकग्राउंड के तौर पर आपको बताना बेहद ज़रूरी था, क्योंकि हिंदुइज्म को पढ़ाना और हिंदुइज्म को समझना एक बहुत बड़ी प्रोसेस है जो कि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकती है। तो पहली लाइन देखिए, It is very difficult to describe a single belief system as comprising Hinduism. कोई हमसे पूछे कि हिंदुइज्म क्या है तो ये बहुत मुश्किल है कि हम कोई एक बात या कोई एक मान्यता उन्हें बता दें कि ये है हिंदुइज्म। हम नहीं कह सकते कि इस बुक को फॉलो करने वाले हिंदू हैं, हम ये भी नहीं कह सकते कि इस गॉड को फॉलो करने वाले हिंदू हैं, क्योंकि अगर हम बुक कहें तो इतनी सारी स्क्रिप्चर्स हैं हिंदुइज्म में जो इसेंशियली एक ही बात कह रही होती है, लेकिन with the context of defining it under a religious concept we can not say there is a one holy book which is called as the book of Hindus. आप भगवत गीता, रामायण, महाभारत, वेद, उपनिषद किसका रेफरेंस देंगे?
और आप किस भगवान की पूजा की बात करेंगे जहाँ पर इतने सारे गॉड्स हैं? हालाँकि जो वाकई में हिंदुइज्म के कॉन्सेप्ट को समझते हैं वो इसे रिलीजियस चश्मे से नहीं देखते हैं और कहते हैं एक सुप्रीम रियलिटी है, ब्रह्म है, उसी के मैनिफेस्टेशंस हैं। किसी को ब्रह्म एक तरीके से मिल सकता है, किसी को दूसरे तरीके से, किसी को तीसरे तरीके से, किसी को चौथे, तो पांचवे, तो छठे, इनफाइनाइट वेज है। हर एक तरीके के लिए इंसान ने देवता बनाए हैं, भगवान के अलग-अलग स्वरूप बनाए हैं। और यही खास बात है हिंदुइज्म की, यही इसे एक रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट में ढालने में, उस खांचे में, उस स्ट्रक्चर में बिठाने में बहुत मुश्किलात पैदा करती है। ये ओपन एंडेड एक थिंग है, ये पूरी तरीके से आज़ादी देने वाली एक थिंकिंग है। लेकिन फिर भी अगर हम रिलीजन कहें तो शुरुआत में हमें एक सिंगल बिलीफ सिस्टम नहीं दिख पाता है, मैनी बिलीफ सिस्टम दिखते हैं, बहुत डाइवर्सिटी दिखती है। अब क्योंकि हमें बहुत डाइवर्सिटी दिखती है तो हम बढ़ते हैं एक ट्रेडिशनल अप्रोच की तरफ, जहाँ पर किसी वर्ड को समझने के लिए उस वर्ड के ओरिजिन को समझना शायद ज़रूरी होता है। यहाँ भी हिंदुइज्म को समझने के लिए अगर हमें कुछ नहीं मिल रहा तो हम हिंदू वर्ड पे फोकस करते हैं और देखते हैं ये वर्ड आया कहाँ से, तो यहीं से हमें कोई सिरा मिलेगा जहाँ से हम इसे डिफाइन करने की कोशिश कर सकेंगे। तो the term Hindu was not applied to the followers of religion from the beginning. शुरुआत से ही ये जो वर्ड हिंदू है ये किसी खास रिलीजन को मानने वाले लोगों के लिए यूज नहीं होता था। The word Hindu was used by the foreigners coming to India. सबसे पहले तो ये वर्ड विदेशियों ने शुरू किया जो भारत पहुँचते थे या जो भारत आना चाहते थे। The word Hindu was used by foreigners coming to India, and what does they mean by this word? Hindu कहकर वो क्या कहना चाहते थे? तो by the word Hindu, foreigners want to refer to peoples of certain geographical area. They mean by the word Hindu that the people inhabiting Indus Valley or the people residing after Indus River.
सिंधु नदी है ये, इंडस को आप सिंधु भी कहते हैं। ओके, यहाँ पर लिख लेता हूँ, जो इंडस रिवर है उसको सिंधु नदी कहा जाता था। अब ये जो सिंधु नदी है, यहीं से सिंधु नदी के उस पार रहने वाले लोगों को हिंदू कहा जाने लगा, या इंडस वैली में रहने वाले लोगों को, सिंधु घाटी के लोगों को हिंदू कहा जाने लगा। तो the term Hindu has its origin from Indus valley और इंडस रिवर। इतनी बात हमें समझ में आ गई है। अभी तक हम इसे एक रिलीजन के खाके में नहीं डाल पाए हैं, लेकिन हमने शुरुआत तो कर दी है। अब बाद की बात करते हैं। Later on Hindu was used to describe the people following a particular faith. मैंने आपसे कहा कि भारत पर बहुत ज़्यादा बाहर से आक्रमण होते रहे टाइम टू टाइम। जो फॉरेनर्स भारत आ रहे थे for trade purposes, for different other purposes, tourism के लिहाज से भी कई सारे यात्री भारत पर आए, उन सबने इस टर्म हिंदू को थोड़ा पॉपुलराइज कर दिया था। लेकिन जैसे जैसे भारत में आक्रमण होते गए, बहुत सारे इन्वेजन होते गए, वैसे वैसे बाहर से आने वाले लोग थे, उन्होंने इस इलाकों पर या जो भारत के इलाके हैं उन पर रूल करना शुरू कर दिया। तो एज अ रूलर उनको इंडिया के लोग अपने से अलग तो दिखते ही थे, इसलिए उन्होंने यहाँ के लोगों के कल्चर, यहाँ के लोगों के बिलीफ सिस्टम जो उनसे अलग थे, उसको डिफाइन करने के लिए खुद को तो जो आइडेंटिटी दी थी वो दी ही, दूसरों को जो इंडिया के ही थे उन्हें सबको मिला जुला के हिंदू कहना शुरू कर दिया। मान लीजिए मैं एक रिलीजियस आइडेंटिटी के साथ एक ऐसे इलाके पे कब्जा कर लेता हूँ जहाँ मुझ जैसे लोग नहीं हैं या जो मेरा फेथ है उसको मानने वाले लोग नहीं हैं, और जब मैं देखता हूँ कि यहाँ किस फेथ को मानने वाले लोग हैं तो मुझे बहुत टाइप के लोग दिखते हैं जो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग चीज़ें कर रहे हैं। मैं उन्हें एक तरीके से डिफाइन तो नहीं कर पाता हूँ, लेकिन क्योंकि वो लोग मुझसे अलग हैं इसलिए मैं उन सबको एक कैटेगरी में डाल करके एक नाम दे देता हूँ। और यहाँ से शुरुआत हो जाती है इस वर्ड हिंदू की, जो कि एक जियोग्राफिकल आइडेंटिटी को दिखाता था। अब ये एक डिफरेंट कल्चर या डिफरेंट बिलीफ सिस्टम को मानने वाले लोगों के एक ग्रुप को कहा जाने लगा। ये डिफरेंट बिलीफ सिस्टम और डिफरेंट कल्चर को मानने वाले लोग दरअसल भारत के ही लोग थे, लेकिन जिन लोगों ने भारत पर राज किया उनके लिए ये लोग दूसरे या पराये लोग थे।
इन पराए लोगों में ऐसा नहीं है कि सब के सब एक ही जैसे बिलीफ सिस्टम को मानते थे, लेकिन सब अलग-अलग बिलीफ सिस्टम को मानते हुए भी उनके जो कि यहाँ पर रूल कर रहे हैं उनके हिसाब के बिलीफ सिस्टम पे नहीं फिट बैठते थे। इसलिए हमने सबको हिंदू बोल दिया, भले ही वो किसी देवी देवता की पूजा करते हों, भले ही वो किसी और तरीके से अपने बिलीफ्स को प्रैक्टिस करते हों। और यहाँ से हिंदुइज्म या हिंदू वर्ड एक रिलीजियस ढांचे में ढलता दिखता है, because of the foreigners, because of the foreign invasion और because of the foreign influence. तो in historical religious literature the term used to signify the faith were Vedic Dharma and Sanatan Dharma. जब एक रिलीजियस आइडेंटिटी हमारी बनाई जाने लगी, सभी लोगों को हिंदू कहा जाने लगा, भले ही वो किसी भी इलाके के हों, किसी भी तरीके का उनका बिलीफ सिस्टम हो, हो सकता है उनके द्वारा जो प्रैक्टिसेस की जाती हों वो टोटली डिफरेंट हो, मगर वो दोनों ही या वो सब ही हिंदू इस वर्ड के बैनर तले आ गए। तो हमने ये कोशिश की कि अब हम ये देखें कि ये जो सारे लोग हैं जो इस ज्योग्राफिकल लोकेशन में रहते हैं, अलग-अलग तरीके से वर्शिप करते हैं, कभी-कभी अलग-अलग इलाकों में रहने की वजह से एक ही टाइम पीरियड पर एक ही तरह का त्यौहार अलग-अलग नाम से अलग-अलग तरीके से मनाते हैं। जैसा कि आपने फेस्टिवल्स ऑफ इंडिया में देखा, मकर संक्रांति हो कहीं तो कहीं बिहू हो रहा होगा, और कहीं हो रहा होगा पोंगल, तो कहीं भोगी, ये फेस्टिवल चल रहा होगा। बट इसेंशियली ये सारे फेस्टिवल एक ही चीज़ को मनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो नॉर्थवर्ड मूवमेंट ऑफ सन जहां एक सूत्र में बांधता है इन सारे फेस्टिवल्स को, वैसे ही कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो इंडियन सबकॉन्टिनेंट के अंदर जो लोग अपने अपने तरीके से फेथ को प्रैक्टिस कर रहे थे या पूजा कर रहे थे, उन सबको अलग-अलग होने के बावजूद एक सूत्र में बांधता है। वो वर्ड है वैदिक धर्म, वो वर्ड है सनातन धर्म। तो इंडिया के उस पूरे ज्योग्राफिकल स्पेस में बहुत ही डाइवर्स कल्चर को अपनाते हुए भी हर एक अलग-अलग इंसान एक चीज पर कॉमन ग्राउंड रखता है और उसे कहते हैं वैदिक धर्म, that is the religion of the Vedas, और द सनातन धर्म, that is the eternal faith और द एटर्नल ट्रुथ।
वैदिक धर्म भारत में 1500 बीसी के आसपास शुरू हुआ माना जा सकता है। दरअसल वेदों को लिखा गया इस दौरान, ऐसा कहते हैं, वो वेद जो सुन करके generation to generation pass on होते जा रहे थे, उनको लिखने का काम अब शायद शुरू होने लगा था या उन वेदों के कंपाइलेशन की एक कोशिश की जाने लगी थी। यहाँ से जो चीज़ें निकल करके आती हैं, जो बेसिक प्रिंसिपल्स निकल करके आते हैं, वो पूरे भारत में अलग अलग फेथ्स को मानने वाले लोग, जिन्हें कि हिंदू कहा जाता है, भले ही वो फेथ अलग अलग हों, एक दूसरे से डिफरेंट हों, वो सब एक मामले में कॉमन ग्राउंड होल्ड करते, वो है वेद, वेदों में लिखी बातें और उसके हिसाब से कुछ काम करना। अब किसी रीजन में वहाँ की रीजनल रियलिटीज़ के हिसाब से अगर पूजा करने का तरीका बदल गया हो तो फिर आप ये नहीं कह सकते कि यहाँ वैदिक धर्म नहीं अपनाया जाता है। वैदिक धर्म दरअसल वेदों में लिखी गई बातों के आधार पर चीज़ों को करने का नाम है। Basis of these kinds of practices are Vedas, या फिर हम इसे सनातन धर्म भी कहते हैं, बिकॉज वेदों में जो बातें कही गई हैं जिनकी शुरुआत तो होती है मटेरियल या फिजिकल चीज़ों को पाने की इच्छा से। वेद की शुरुआत में जो श्लोक है उनमें आपको मटेरियल आउटकम्स पर जोर देखने को मिलेगा, जैसे कि एक किसान उसमें प्रार्थना करता हुआ दिख सकता है कि मेरे खेत लहलहाएं, मेरी गायें बहुत दूध दें, और इसी तरीके की काफ़ी सारी जो मटेरियल एस्पेक्ट्स हैं उनको पाने की वो कोशिश करेगा। वही यही वेद लेटर ऑन जब अपने आखिरी तरफ हिस्सों की तरफ पहुंचते हैं, यानी कि आप पेज दर पेज जो इन्फॉर्मेशन देखते रहते हैं, जब वो एंड की तरफ बढ़ती है या फिर कहें कि वो वेद की किताब जब आखिरी के कुछ क्वेश्चन पूछ रही होती है, तो बात मटेरियल आउटकम से ज़्यादा एग्जिस्टेंशियल हो जाती है, बात इंटरनल हो जाती है। वेद आपको बाहर की तरफ दिखाते हुए अचानक एक दिन पीछे मुड़ते हैं और देखते हैं कि ये कौन है जो सब कुछ मांग रहा है, और अपने को जानना, अपने को इस दुनिया में देखना और इस दुनिया की सच्चाई को समझना, ये ऐसे डीप क्वेश्चंस हैं जो आखिर में वेद उठाते हैं। तो एक तरफ तो खेतों के लहलहाने की कामना, अच्छी फसल होने की कामना, एक अच्छी गाय जो कि बहुत सारा दूध दे, इसकी इच्छा, और उसके बाद धीरे धीरे ग्रेजुअली इस पूरी दुनिया का सच जानने की कोशिश और अपना सच जानने की कोशिश, ये यात्रा है जो आप वेदों के थ्रू करते हैं।
आखिरी के जो ये क्वेश्चन हैं, these are the main questions. आखिरी के ये जो क्वेश्चंस हैं, these are the main philosophy of India, और यही बनाते हैं एक सनातन धर्म। बिकॉज ये जो आखिरी के क्वेश्चन हैं ये ट्रुथ की तलाश करते हैं, ये सच्चाई या रियलिटी जानना चाहते हैं, और सच्चाई या रियलिटी कोई आज की नहीं है, it is time immemorial, because truth reality शुरुआत से ही होती है, उसका आप कभी जन्म होता हुआ नहीं देखेंगे, न कभी उसे आप ख़त्म होता हुआ देखेंगे, जो हमेशा है, जो मेरे होते हुए भी है, जो मेरे होने के बाद भी है, और जो मुझ जैसे कईयों के ना होने के बावजूद भी है, वो सब कुछ हमेशा से है, हमेशा रहेगा। इसलिए उसके लिए एक वर्ड होता है सनातन। सनातन यानी कि एटर्नल, एटर्नल यानी कि जिसका ना कोई शुरुआत है न जिसका कोई अंत है, जो हमेशा से था और हमेशा से है, उसी की बात आखिर में वेद भी करते हैं और उसी को पहचानने की कोशिश का नाम ही सनातन धर्म है। तो हम जब हिंदुइज्म को एक ढांचे में ढालने की कोशिश करते हैं तो एक पॉइंट हमें मिलता है, एक सिंगुलैरिटी हमें मिलती है, वो है सनातन धर्म, वो है वैदिक धर्म। तो वेदों में लिखी गई बातों को जो फॉलो करते हैं वो ट्रू हिंदू हैं, और सनातन धर्म के इसेंस को जो जानते हैं वो ट्रू हिंदू हैं। And this, this is the way through which we can define this term which is called Hinduism as a religious term. तो इन हिस्टोरिकल रिलीजियस लिटरेचर, यानी कि जो पुराने धार्मिक ग्रंथ हैं, पुरानी धार्मिक किताबें हैं, उनमें एक टर्म सिग्निफिकेंटली यूज होता है वैदिक धर्म या सनातन धर्म, जिसको हम आज हिंदुइज्म को डिफाइन करने के लिए सबसे अप्रोप्रिएट वर्ड के तौर पर समझ सकते हैं। इधर यू से वैदिक धर्म और यू से सनातन धर्म, then you can easily define the term Hinduism as a religion. As such, it is very difficult to identify a single concept of God or a holy book or even religious practice to define Hinduism. There are a set of belief systems that seem to constitute Hinduism. Innumerable cults and deities are there in Hinduism. क्या कह रही है ये लाइन हमसे, इसे थोड़ा बारीकी से डीपली समझने की कोशिश करेंगे। मैं जानता हूं कि आपके लिए ये नॉलेज शायद थोड़ी भारी भरकम हो सकती है, लेकिन As a citizen of this country, as an aspirant of RIMC, you need to know about your country, you need to know about your religion properly in order to answer the question not only in your examination but in your personality test as well, because these days nobody knows from where the question can be asked. इसके साथ ही साथ अगर आप एक अच्छे student हैं तो आपको हर एक एस्पेक्ट को फुल्ली कवर करने की इच्छा होती होगी। जो बच्चा RIMC का एग्ज़ाम निकालना चाहता है उसके अंदर शायद RIMC आपसे क्या डिमांड करती है उसको जानने की इच्छा होगी, और वो जानना एक तरीके से इंडिया को जानने के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि RIMC का student आखिरकार एक एम लेकर के चलता है। वो एम है इंडिया को सर्व करना, either through the Indian Army और एनी अदर फोर्सेस और through some other services which a person wants to do. RIMC join करने वाले हर बच्चे से उम्मीद की जाती है कि वो देश के लिए कुछ तो ऐसा करेगा जिससे देश की सेवा होगी। आप एक देश की सेवा करना चाहते हैं तो आप उसको देश को पूरा समझिए, तब वाकई में आप उसकी सेवा करने के लिए जो सही कदम है वो भी उठा सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, मैं जानता हूँ छोटे बच्चों से ऐसी उम्मीद करना कि उन्हें ये सब बातें कही जाएँ, लेकिन अल्टीमेटली आप एक दिन बड़े ज़रूर होंगे और उस दिन आप क्या बनेंगे वो आज से ही उसकी शुरुआत हो सकती है। तो इसलिए हर एक चीज़ को एलैबोरेटली आपको एटलीस्ट समझना तो चाहिए। लास्ट मोमेंट रिवीजन के नाम पर आप कुछ चीज़ों को फैक्चुअली, अ, कलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जब हम हिंदुइज्म कह रहे हैं तो हमें ये बात समझ में आ चुकी है कि वैदिक धर्म और सनातन धर्म के नाम पर हम हिंदुइज्म को कुछ डिफाइन करने की कोशिश कर सकते हैं। वैसे अगर हम हिंदुइज्म को डिफाइन करने जाएं तो यहाँ पर किसी एक तरह के भगवान की बात नहीं है, किसी एक ही होली बुक की बात नहीं है जिसे फाइनल कह दिया गया हो, या किसी एक तरह की रिलीजियस प्रैक्टिस की बात नहीं है जिसकी वजह से हमें डिफ़िकल्टी होती है हिंदुइज्म को डिफाइन करने में। इसलिए जितने सारे कल्ट, जितनी सारी प्रैक्टिसेस और जितना सब कुछ कहीं ना कहीं हिंदुइज्म से जुड़ता है उसको हम एक साथ हिंदुइज्म कह देते हैं। The religion is followed by the majority of the people of India. Large number of its followers are spread even in Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, Bhutan, Burma, Indonesia, Guyana, Fiji, Mauritius, Pakistan and other parts of the world.
तो अगर हम इन different kinds of cultures, different kinds of practices को मानने वाले लोगों को एक छत के नीचे खड़ा करके हिंदू बोले, तो ये मानने वाले ऐसे ही लोग आपको इंडिया से बाहर भी मिल जाएंगे। और इंडिया से बाहर सिर्फ भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका या नेपाल जैसी जगहों पर ही नहीं मिलेंगे, बल्कि ये इंडोनेशिया, ये गुयाना, ये फिजी, ये मॉरिशस जैसी जगहों में भी आपको देखने को मिलेंगे। तो एक तरीके से हिंदू फेथ या हिंदू बिलीफ सिस्टम इंडिया से बाहर भी फैला हुआ है, बट मेजॉरिटी इसकी इंडिया में ही मौजूद है। तो I hope इतनी बात आप लोगों की समझ में आ चुकी होगी। आगे बढ़ते हैं और अब उन कॉमन ग्राउंड्स को तलाश करने की कोशिश करते हैं जहां से हम इसे डिफाइन कर सकेंगे कि इतने अलग-अलग डाइवर्स फेथ सिस्टम को मानने वाले लोगों को हम एक जैसा या एक वर्ड क्यों दे रहे हैं हिंदू होने का, क्योंकि इन सब में एक कॉमन बात होगी या कुछ तो कॉमन होगा, उसी को हम तलाश रहे हैं। बिलीफ सिस्टम की अगर बात करें तो it is one of the oldest belief system of the world. दुनिया में माना जाने वाला दुनिया का सबसे पुराना या दुनिया के सबसे पुराने विश्वास आस्था के तरीकों बिलीफ सिस्टम में हिंदुइज्म आपको जो सबसे पुराने तरीके हैं उनमें से एक दिखेगा। Through its development over ages, a number of sects, subsects kept emerging from it. Similarly, a number of belief system kept entering its fold. यही खास बात है हिंदुइज्म की, समय के साथ-साथ बाहरी तौर पर, ऊपरी लेवल पर, नॉट एट द सेंटर, इस पूरी, अ, कॉन्सेप्ट में आपको बहुत सारे सेक्शन दिखेंगे। दैट इज द डाइवर्सिटी। बहुत सारे सेक्शन के सब सेक्शन दिखेंगे आपको। यहाँ शिव यानी कि रुद्र की पूजा करने वाले भी मिलेंगे, जिनको शैवाइट या शैव कहते हैं। आपको शिव जी की ही पूजा करने वाले शैव के अंदर इतने सारे डिवीजन मिलेंगे कि आप कहेंगे ये सेक्शन के सब सेक्शन ही इतने ज़्यादा हैं कि ये अपने आप में एक रिलीजन ना हो जाए। तो आपको यहाँ पर कापालिक भी मिलते हैं, यहाँ पर आपको अघोरी भी मिलते हैं, यहाँ पर आपको लिंगायत भी मिलते हैं, यहाँ पर आपको नयनार भी मिलते हैं। इसी तरीके से वैष्णव धर्म को मानने वाले या विष्णु की पूजा करने वालों में भी आपको अलवार दिखते हैं, वैष्णव दिखते हैं, सत्तार दिखते हैं, और भी अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरह से लोग विष्णु की पूजा करते हैं।
तो जितनी डीटीज हैं उनके अपने अपने सेक्शन हैं और उनके सेक्शंस में भी अलग-अलग जगहों पर उनकी पूजा करने वाले सब सेक्शन मौजूद हैं। ये खूबसूरती है हिंदुइज्म की। यहाँ पर आपको over the period of time बहुत सारे सेक्ट्स, सब सेक्ट्स पैदा होते हुए दिखते हैं, इमर्ज होते हुए दिखते हैं, और इसी तरीके से बाहर से आने वाले बहुत सारे लोग या जिन्होंने इंडिया में आक्रमण किया, इंडिया पे राज किया, उन सारे लोगों के भी जो इम्पोर्टेंट बिलीफ सिस्टम थे वो भी मिक्स हो जाते हैं इधर। इस तरीके से जो इंडियन हिंदू बिलीफ सिस्टम है आज की डेट में ये बहुत क्लियर नहीं रह गया है, इसमें बहुत चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। तो we will discuss here characteristics that majority of Hindus share as common because we want to describe Hinduism as a religious concept. Hinduism को एक रिलीजन के तौर पे बताने के लिए ज़रूरी है कि हम एक कोई कॉमन चीज़ तो ढूंढ लें। जैसे हमने वैदिक धर्म और सनातन धर्म ढूंढ निकाला, अब उसी का सहारा लेकर के उनमें लिखी गई बातों को हम उन कॉमन ग्राउंड्स के तौर पर स्टैब्लिश करने की कोशिश करेंगे जो भारत में अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग तरह के लोगों के द्वारा जो फेथ या बिलीफ सिस्टम अपनाए जाते हैं, जिनको कि हिंदू ही कहा जाता है मगर उनके सिस्टम अलग-अलग हैं, उनमें कॉमन ग्राउंड इस्टेब्लिश करने वाले जो, अ, तरीके हैं उनको हम ढूंढेंगे। ये सब तरीके वेदों में ढूंढ कर मिल जाएंगे। सनातन धर्म को इसेंस में समझने पर हमें ये सिस्टम मिल जाएंगे। भारत में रहने वाला हर एक हिंदू, भले ही वो किसी भी भगवान की पूजा करता हो या किसी भी तरह का रिचुअल फॉलो, सॉरी, फॉलो करता हो, उसके कोर में एक बिलीफ सिस्टम है। उस बिलीफ सिस्टम को ही हम यूज करेंगे to define Hinduism, and that belief system is the concept of Brahma and Atma, या इसको ब्रह्मन या आत्मन कहते हैं। एग्जैक्टली ये ब्रह्मा नहीं है जिसको आप क्रिएटर कहते हैं, यह ब्रह्म है। और ये आत्मा जिसको कि आप कुछ और समझते हैं, ये आत्मा दरअसल कोई भूत प्रेत नहीं है, ये सेल्फ है। कि मैं हूं, मुझे आप शुद्ध हिंदी में जब संबोधित करेंगे अपने आप को तो आत्म कहेंगे। तो अपनी बात आत्म है, आत्मा है, और ब्रह्म मेरे अलावा ये जो सब कुछ दिख रहा है ये ब्रह्म है, या इन सब का जो सोर्स है जिसकी वजह से ये सब यूनिवर्स एग्जिस्ट कर रहा है वह ब्रह्म है। ये कॉन्सेप्ट इंडिया में हिंदू कहलाने वाले हर एक इंसान को एक्सेप्टेड होगा।
अगर मैं ज़्यादा ना बोलूं तो ये दुनिया में किसी भी रिलीजन को मानने वाले इंसान को कोर लेवल पे, प्रिंसिपल लेवल पर एक्सेप्टेड होगा कि यही तो बात है। There is something that created this universe and there is me who is watching this universe, and what is the relation of myself with this universe is the core question. But आप इस तरीके से चीज़ों को समझने की जब कोशिश करते हैं तो आप बेसिकली उसी बिलीफ सिस्टम के अंडर हैं जो हिंदुइज्म में है। ब्रह्म और आत्म का कॉन्सेप्ट एक तरीके से हिंदुइज्म को डिफाइन करता है। जो लोग ब्रह्म में मानते हैं, आत्म में मानते हैं, वही हिंदू हैं। और ऐसा नहीं है कि आप एक्सप्रेसिवली इस बात को मानते हो। अगर आप किसी मूर्ति के सामने दिया जला करके हाथ जोड़ते हैं तो आप ब्रह्म और आत्म के कॉन्सेप्ट को मानते हैं। बिकॉज वेदों में जो पूजा करने के तरीके बताए गए हैं उनका एसेंस यही है कि मैं अपने ब्रह्म को खुद से मिलाना चाहता हूं और इसलिए मैं ये पूजा कर रहा हूं। उस एसेंस को गेन करने के लिए भले ही आप बिना जाने बिना समझे पूजा करते हो, बिना जाने बिना समझे दुनिया भर के मंत्र पढ़ते हो, क्योंकि आप आज के समय में जीते हैं, आज के समय में कह सकते हैं लोगों के पास समय नहीं है कि वह इस तरीके की बातों का मर्म समझें, क्योंकि लोगों के पास अपना जीवन गुजारने के लिए जो हमने सिस्टम बनाया है उस सिस्टम में टाइम नहीं है। इसलिए जो भी अपने को हिंदू कहता है एटलीस्ट वो एक बिलीफ सिस्टम में तो विश्वास रखता ही है या एक कॉन्सेप्ट को तो मानता ही है जो है ब्रह्म और आत्म का कॉन्सेप्ट। अब इस कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिस करने के लिए वो कौन सा तरीका निकालता है, यहाँ से डाइवर्सिटी पैदा हो सकती है। But Hindu as a religion is a is a concept of Brahma and Atman. This is the thing जहाँ तक हम पहुँचे, जहाँ तक हमने सक्सेसफुली अचीव कर लिया अपने उस गोल को, जहाँ से हम अब हिंदुइज्म को एटलीस्ट एक कॉमन ग्राउंड लेते हुए डिफाइन कर पाएंगे। Otherwise there is very very much diversity in in Hinduism, plus we can not easily define it as a religion. हाँ, अगर हम बात करें एक वे ऑफ लाइफ की, एक ज़िंदगी जीने के तरीके की, तो हिंदुइज्म को डिफाइन किया जा सकता है। और मैं एक, एक लाइन में उस पूरे तरीके को डिफाइन कर सकता हूँ जो हिंदुइज्म है as a way of life. ज़िंदगी को समझदारी से जीना हिंदुइज्म है।
जिंदगी को जीने का ऐसा तरीका जिसमें समझदारी है वो हिंदुइज्म है। लेकिन ये जो समझदारी वर्ड है ये अपने आप में बहुत बड़ा वर्ड है। समझदारी का मतलब है to understand what is right and what is wrong, और to understand why we deal in these terms right और रॉन्ग, ये बाइनरी क्यों है। <coughs> सो, यहाँ पर मैं कोई फिलॉसफी की क्लास नहीं लेना चाहता, यहाँ पर सिर्फ मैं आपको ब्रह्म और आत्म के कॉन्सेप्ट के साथ हिंदुइज्म को एज अ रिलीजन डिफाइन करने की यात्रा पर ले चला हूँ। तो यहाँ पर वही जो मैंने आपको बताया स्पष्ट या क्लियर कर दिया जाएगा, the Brahman is present in all forms of life. दुनिया के किसी भी कोने में, यूनिवर्स के किसी भी हिस्से में या उसके पार भी अगर कुछ होता है तो वहां भी ऐसी कोई जगह नहीं है जहां ब्रह्म मौजूद ना हो। इसे अगर आपको समझना है तो कुछ ऐसे समझिए, जब आप कोई ड्रीम देख रहे होते हैं, ड्रीम में आप डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स तो देखते हैं, लेकिन अल्टीमेटली वो ड्रीम कहाँ देखा जा रहा है? वो ड्रीम आपके ही अंदर देखा जा रहा है, यानी कि उस ड्रीम का हर एक कैरेक्टर, उस ड्रीम का हर एक प्लेस, उस ड्रीम में जो कुछ भी है वो आप ही के अंदर है या वो आप ही हो। इसी तरीके से जो ब्रह्म है वो सब जगह मौजूद है और उसी के अंदर सब कुछ है, ये कहता है Hinduism. Brahma is present in all forms of life. The relationship between the Brahma, which is the universal soul, universal soul means all pervading, जो हर जगह है, and the Atman, the individual soul. So the relationship between Brahman and Atman, between the universal soul and the individual soul, has been the main concern of Hinduism. So what is Hinduism? Hinduism is defining the relation between Brahma and Atma, where Brahma is everything and Atma is myself. और जो भी आप हो, जो अपने को आप मैं कहते हो, तो जिस चीज़ को आप संबोधित कर रहे होते हो, जिस चीज़ को आप एड्रेस कर रहे होते हो, वो आत्मा है। आत्म इससे आगे ऑन अ डीपर लेवल और जाता है, लेकिन टू एक्सप्लेन थिंग्स सिंपली और to introduce you towards the understanding of Hinduism, इतना जानना आपके लिए अभी काफ़ी है। ब्रह्म सब कुछ जिसके अंदर है वह ब्रह्म है, और सब कुछ जिसके अंदर है उसके अंदर एक मैं, यानी कि जो खुद को देख रहा है, जो दुनिया को देख रहा है, वो आत्म है। इस यूनिवर्सल सोल ब्रह्म का आत्म से क्या रिलेशन है, यही हिंदुइज्म का मेन कंसर्न है। आई होप आपको चीज़ें थोड़ी बहुत तो समझ में आई होंगी।
आगे बढ़ते हैं। अब ये एक कॉन्सेप्चुअल नॉलेज हो चुकी है हिंदुइज्म की, मगर जैसे कि हम देखते हैं ब्रिटिशर्स को, जैसे कि हम देखते हैं इस्लामिक इन्वेडर्स को, वो सब एक होली बुक की तलाश करते हैं इंडिया में भी, ताकि यहाँ का भी रिलीजन पता किया जा सके और इसके बाद यहाँ के लोगों को समझा जा सके। मगर यहाँ कोई एक होली बुक तो है नहीं, तो यहाँ पर आपको पढ़ने पड़ेंगे हिंदुइज्म के अंदर डिफरेंट स्क्रिप्चर्स, बहुत सारे ग्रंथ या किताबें। स्क्रिप्चर्स में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं वेदास, बिकॉज हम वैदिक धर्म को ही हिंदू धर्म मानते हैं। Vedas are the earliest text, ये अपने आप में सबसे पुराने हैं। देयर आर फोर वेदास, चार वेद होते हैं, सभी जानते हैं। The first one is Rigveda, the second Yajurveda, third one is Samaveda and then Atharvaveda. तो ये जो सारे के सारे वेद हैं ये वर्सेस की फॉर्म में है, यानी कि स्मॉल पोएट्री सी है समझ लीजिए, या दो लाइन की कुछ बातें उसमें लिखी गई हैं, ऐसे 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 और फिर ऐसे ऐसे ऐसे, ये एक वर्स तैयार हो गया। श्लोक भी इनको आप कह सकते हो। इस तरीके से वेद शुरुआती स्क्रिप्चर्स हैं हिंदुइज्म के अंदर, और ये चार हैं। इनका तरीका है कि ये वर्सेस या श्लोकों की फॉर्म में है। The second thing comes as Brahmanas, and this is not a caste which is known as Brahman. Brahmanas are the books, are the parts of scripture, and Brahmanas are the parts of Vedas. वेदों की बातों को समझाने का काम करने के लिए बहुत अलग-अलग बातें या अलग-अलग ग्रंथ लिखे गए, उनको अलग-अलग नाम दिया गया। वेदों की बातों को ही ब्राह्मण एक तरीके से कैटेगराइज कर देते हैं खास चीज़ों में। ब्राह्मणों में आपको रिचुअल्स की बात बताई जाती है। जैसे कह रहे हैं इंद्र से पूजा में कहा जा रहा है कि इस साल बारिश अच्छी करना ताकि मेरी फसल अच्छी हो और उसमें अच्छे अच्छे ग्रेन या बालियां निकल आएं। इसी तरीके से बाकी अलग-अलग देवताओं से भी पूजा की जा रही है। इस तरीके से पूजा करने के लिए एक ख़ास रिचुअल किया जाता होगा और उस रिचुअल्स की नॉलेज आपको ब्राह्मण ग्रंथों में मिलेगी। जो वेदों में बातें कही गई हैं शुरुआती लेवल पर, उनको फुलफिल करने के लिए कौन सा रिचुअल बनाया जाएगा, ये सब कुछ ब्राह्मण ग्रंथ स्पष्ट कर देते हैं, क्लियर कर देते हैं। दैट्स वाई वेद के एक हिस्से हैं ब्राह्मण ग्रंथ, जो रिचुअल्स या कर्म कांडों को फोकस पे रखते हैं और उनका मतलब हमें समझाते हैं या फिर उन्हें करने का तरीका हमें बताते हैं। जैसे बारिश हो जाए इसके लिए यज्ञ किए जाते थे। अब यज्ञ करने का क्या तरीका होगा, उसमें कौन-कौन सी चीज़ें डाली जाएंगी, किस तरीके के मंत्र बोले जाएंगे, ये सब कुछ कर्म कांड का हिस्सा है, रिचुअल्स का हिस्सा है। इसलिए ब्राह्मणों में या ब्राह्मण ग्रंथों में इसको एक्सप्लेन किया गया है। तो these are the parts of Vedas. The parts of Vedas in which we deal with meditation और ध्यान, these are called Aranyakas. वेदों में लिखी उन बातों को एक अलग कैटेगरी में बांट दिया गया जिन बातों में आपको मेडिटेशन, ध्यान देने से जुड़ी हुई चीज़ें दिखती हैं। जैसे जैसे हमें खाने पीने की चीज़ों से ऊपर उठने का मौका मिला, यानी कि एक इंसान जो इंद्र की पूजा करके धन धान्य मांग रहा है, जब उसकी फसल लहलहा गई, उसे खाने को चीज़ें मिल गई, उसके बाद उसके पास समय बचा और अब उसने सोचना शुरू किया डीपर क्वेश्चंस की तरफ। अब उसे बारिश की ज़रूरत नहीं है, अब उसे खेतों में जो फसलें लहलहा रही हैं उन्हें काटने की ज़रूरत नहीं है। अब उसके पास समय बचा हुआ है और वो जानना चाहता है, क्योंकि वो इंसान है, उसके अंदर सवाल हैं, इसलिए वो जानना चाहता है कुछ और सवाल कि उसके मन में ये इच्छाएं कहाँ से पैदा होती हैं, या फिर ये दुनिया में ये जो चीज़ें हैं ये कैसे आई हैं, क्यों कोई एक इंद्र वहाँ से बैठ करके मेरी पुकार सुन लेता है और बारिश करवा देता है। इन सब चीज़ों को जानने के लिए उसने ध्यान देना शुरू किया, उसने फोकस या ऑब्जर्व करना शुरू किया चीज़ों को। एक तरीके से आप कह सकते हैं उसने मेडिटेट करना शुरू किया। और ये काम करने के लिए उसने अपने गांवों, अपने कस्बों से बाहर निकलना शुरू किया, क्योंकि वहाँ के शोर शराबे में वो फोकस नहीं कर पा रहा था, उसको ध्यान नहीं दे पा रहा था। इसलिए वो चले गए जंगलों में जहाँ कंपैरेटिवली शांति है। जंगलों में बाहरी लोग भी आपको इन्फ्लुएंस नहीं करते हैं। आप एक कुटिया बनाइए, एक प्रॉपर सिक्योरिटी का थोड़ा मोड़ा अरेंजमेंट कर लीजिए, जंगली जानवर भी परेशान नहीं करेंगे और आप शांति से बैठ करके ध्यान कर सकते हैं। यही जिन्होंने किया उनके द्वारा कही गई या उन्होंने जो बातें बताई उन्हें अरण्यक कहा गया, बिकॉज अरण्य का मतलब होता है जंगल। तो जंगल में जाकर के लिया गया ज्ञान जो मेडिटेशन के थ्रू मिला है उसे ही लिख दिया गया, उसे ही जो वेदों में लिखा गया था उस हिस्से को बोल दिया गया अरण्यक। And then comes the Last part of Vedas knowledge. वेदों के वो हिस्से जहां पर डीपर फिलोसॉफिकल क्वेश्चंस कहे गए हैं, उनको उपनिषद में कंपाइल कर दिया गया। तो उपनिषद में आपको वो हिस्से दिखेंगे। Upanishad form a part of Aranyakas and contain the themes of philosophy. आप जंगल में बैठ के ध्यान कर रहे थे, आपको कुछ बातें समझ में आने लगी। जो बातें आपको समझ में आने लगी वो आपके जिंदगी जीने का एक तरीका बनी, आपकी जिंदगी की फिलॉसफी बनी। उस फिलॉसफी को उपनिषद में कंपाइल किया गया और वहां से हमें ये पता चलता है कि जो लोग इन चीज़ों को समझ गए, जो कि डीपर क्वेश्चन है वेदों के, जो शुरुआत से आखिर तक आते आते बहुत डीप हो जाते हैं, उन क्वेश्चंस को समझ करके उन्होंने क्या बातें कही। इसलिए उपनिषद में हमें वो सब मिलता है जो अल्टीमेट नॉलेज है, बिकॉज ये लास्ट क्वेश्चंस को एड्रेस करते हैं जो वेदों में पूछे गए थे। इस तरीके से वेद स्क्रिप्चर है हिंदुइज्म का। उन वेदों में लिखी गई बातों को अलग-अलग कैटेगरी में बांट करके Brahmana that is the ritual part, Aranyaka that is meditation part, and Upanishad that is philosophy part compile या अलग-अलग कैटेगरी में बांटे गए। इस तरीके से वेद, ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद हिंदुइज्म के कोर स्क्रिप्चर्स हैं। अगर मैं उपनिषदों की बात करूं तो there are around 200 Upanishads. Some important ones are Isha Upanishad, Kena Upanishad, Prashna Upanishad, Mundaka Upanishad, Mandukya Upanishad. आपके लिए एक सवाल कि इंडिया के नेशनल सिंबल में अशोक की लाट या लायन कैपिटल ऑफ अशोका के नीचे जो वर्ड्स लिखे गए हैं वो कौन से उपनिषद से लिए गए हैं, बिकॉज हमने आपको वो पढ़ा दिया है। तो इस क्वेश्चन पर विचार कीजिए और हिंदुइज्म से रिलेटेड शुरुआती स्क्रिप्चर्स के बारे में मैंने आपको बता दिया है। नाउ देखिए, जो स्क्रिप्चर्स हैं वहीं से बात खत्म हो जाती है। रिलीजन के बारे में हमें इससे ज़्यादा नहीं सीखना, बहुत डीप हमने सीख लिया है। तो Vedas including Brahmanas, Aranyakas and Upanisha, Upanishads are called Shruti और रेवलेशन। खुलासे हैं ये।
आपके क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस मिलते जाते हैं आपको इन ग्रंथों को पढ़ के, या इनको श्रुति सुनकर लिया हुआ ज्ञान भी कहते हैं, बिकॉज उस टाइम पर लोग अपने ज्ञान को ऐसे ही बांटते थे। तो श्रुति परंपरा विकसित होती है वेदों के साथ, ब्राह्मणों के साथ, अरण्यकों के साथ और उपनिषदों के साथ। ये सब टेक्स्ट हैं, स्क्रिप्चर्स हैं, किताबें हैं, या कहेंगे कि ये नॉलेज है जो अल्टीमेटली आज के समय तक आते आते बुक्स में तब्दील हो चुके हैं। बट जब ये शुरू हुए थे तो ये सुना करके बात बताई जाती थी। उस समय पर लिखने पे जोर नहीं था। मुझे कुछ बात समझ में आई, मैंने फिगर आउट की तो मैंने वही चीज़ समझा दी और दूसरे इंसान ने वो चीज़ सुन ली। This is all about the Shruti parampara of Hinduism. Then comes the second category of text in Hinduism, जिन्हें कि हम स्मृति परंपरा कहते हैं। अभी करेंगे इस पर बात, पहले देख लेते हैं इस सेकंड कैटेगरी में कौन-कौन से स्क्रिप्चर्स आते हैं। तो these works derive through their authority from the Shrutis. Shruti परंपरा के जो स्क्रिप्चर्स हैं उनमें जो बातें कही गई हैं उन बातों को बेसिस बना करके देखिए, समय के साथ-साथ हर एक इंसान ने नॉलेज ली, या कहें कि ज़्यादातर इंसानों ने जिन्होंने नॉलेज ली थी उनकी तादाद बढ़ी, उनका नंबर बढ़े। तो वेदों का ज्ञान time to time, generation to generation Shruti परंपरा के हिसाब से पास ऑन होता गया। वेदों के ज्ञान में बदलाव आकर के from material desires to spiritual desires चीज़ें बदली, क्वेश्चन और डीप होते गए। इन क्वेश्चंस के और डीप होते जाने में जो बातें समझ में लोगों को आती गई वो जुड़ती गई इन सब में एक समय तक, जब तक कि वेदों का अंत या वेदांत तक हम नहीं पहुंच गए, जो कि है उपनिषद। उपनिषद में फाइनल बात कह दी गई, सारी क्यूरोसिटी वहां पर ख़त्म हो जाती है अगर आप उन्हें समझ जाएं तो। इसके बाद हर एक जनरेशन ने इन बातों को जो कि श्रुति परंपरा से चली आ रही थी, इनको अपने अपने हिसाब से इंटरप्रेट किया, इनको लोगों तक पहुंचाने के लिए कुछ कहानियां बनाई जिनमें इन सीखों को डाल दिया एज एनकोड, और उसको डिकोड वही कर सकता है जो इन कहानियों को ठीक से समझे या ठीक से उसको, अ, जानने की कोशिश करे।
इस तरीके से जो नया टाइप ऑफ स्क्रिप्चर स्टैब्लिश हुआ उसे स्मृति परंपरा कहा गया, जो ये याद रखता था, जिसकी स्मृति या मेमोरी में ये था कि what is the ultimate knowledge of Shruti परंपरा और the Vedas at the end which we which we understood as Upanishad. इन सब बातों में जो कहा गया है, जो इसेंस है, उसको याद रखते हुए जो कहानियां गढ़ी गई, जो नए नए तरीके ईजाद किए गए समझाने के, वो सब कुछ स्मृति परंपरा का हिस्सा बन गया। The second category of scriptures बन गए, जिनमें वेदांगाज आते हैं, पुराणाज आते हैं, एपिक्स आते हैं, सूत्राज आते हैं, या जिनको वेदांग, पुराण, महाकाव्य या सूत्र साहित्य कहते हैं। ये सब बातें इधर जो टोटल काम हो चुका है उसी काम को अलग-अलग तरीके से इंटरप्रेट करने का है। अल्टीमेटली उपनिषद तक आते आते आपके क्वेश्चन सॉल्व हो चुके हैं या क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं। अब जो चीज है वो है ये नॉलेज जिसको आप अलग-अलग तरीके से एक्सप्लेन करते जा रहे हैं। <clears throat> तो that's why the second category comes. Okay, तो श्रुति और स्मृति परंपरा है इस तरीके की। श्रुति परंपरा जिसमें अल्टीमेट क्वेश्चन पता चल गए and with the knowledge passed on generation to generation by hearing that, वो हम तक पहुंची। और अल्टीमेटली एक ऐसा मौका आया जब लोगों ने इन सब चीज़ों को अलग-अलग कहानियों में ढाल करके याद रखा और वो कहानियाँ हमारे साथ चली जो आज तक हैं। <coughs> अब क्योंकि टेक्नोलॉजी का दौर है तो चीज़ें बुक्स के रूप में कंपाइल हो गई हैं, बट अल्टीमेटली ये श्रुति और स्मृति, सुनना और याद रखना, इन दो तरीकों से ही चीज़ें हिंदुइज्म में आगे बढ़ी थी। एपिक की अगर मैं बात करूं तो उसमें रामायण, महाभारत, भगवत गीता आते हैं। ये महाकाव्य हैं और यही है वो कहानियां जिनमें वेदों या उपनिषदों में कही गई बातें, जो अल्टीमेट ट्रुथ है, वो सब कुछ इन कहानियों में गुथा हुआ है। तो आप इसमें मनोरंजन भी लेते हैं, लेकिन अल्टीमेटली अगर आप इस बात को समझ जाएं कि रामायण की कहानी, महाभारत की कहानी हमें क्या समझाना चाहती है, जो कि बार-बार सोच के ध्यान देने से आपको समझ में आने लगेगा, वो हर इंसान अपने अपने हिसाब से समझता है। वो सब कुछ एपिक है, वो सब कुछ स्मृति साहित्य है, वो सब कुछ जो उपनिषदों का ज्ञान, जो वेदों का ज्ञान है, वो सब कहानियों की फॉर्म में हमारे सामने आता है, रामायण, महाभारत या भगवत गीता जो कि एक फिलोसॉफिकल बुक है उसके तौर पर। सूत्रों की बात करें तो पतंजलि का योग सूत्र सभी ने सुना है।
और योग का मतलब यहाँ किसी फिजिकल एक्सरसाइज से नहीं, बल्कि the merger of Brahma with Atman, the universal soul merged with the individual soul, that is called the yoga. Yoga means union. Individual यानी कि मैं अगर ब्रह्म यानी कि सुप्रीम बीइंग से मर्ज हो जाऊं और एक बन जाऊं तो ये योग है। और इसी को डिफाइन किया है पतंजलि ने अपने सूत्रों से, जिसमें एक एस्पेक्ट है वो जो आप प्राणायाम या दूसरे तरह की एक्सरसाइजेस करते हैं, वो तरीका है मन को और बॉडी को एक हिसाब से ढालने का, ताकि आप समझ सकें वाकई में यूनियन कैसा होगा। The teachings of Upanishads were brought to common masses through epics. यही बात, उपनिषद की जो मूल बातें या जो ज्ञान है वो इन कहानियों के थ्रू पूरी, अ, जो पब्लिक है वहाँ तक पहुँची। और इसी के साथ हिंदुइज्म से रिलेटेड हमारी जो बातें हैं वो यहाँ पर ख़त्म होती हैं। तो हिंदुइज्म में आपने देखा कि इसे एक रिलीजन के तौर पर डिफाइन करना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम इस वर्ड का ओरिजिन अगर तलाशें तो ये सिंधु नदी के उस पार रहने वाले लोगों से शुरू होता है, जो अल्टीमेटली भारत में बार-बार कई सारे इन्वेजन होने के बाद उन रूलिंग क्लास के द्वारा हमारे देश के लोगों को एक बिलीफ सिस्टम के तहत मान लिया गया हिंदू, और यहाँ से उसका रिलीजियस कोनोटेशन शुरू हो गया। अल्टीमेटली अगर हम उसका कहीं बेसिस तलाशें जो एक कॉमन ग्राउंड हमें मिलता है इतने अलग-अलग डाइवर्स तरीकों में, तो वो है सनातन धर्म या वैदिक धर्म। उसमें लिखी गई बातें, उसमें लिखी गई बातें जो वेदों में हैं, वेदों से शुरू होती हैं, वेदों के आखिर तक आते आते वो बातें और डीपर होते जाती हैं, और एक कॉमन कॉन्सेप्ट हमें दिख जाता है जो पूरे भारत के हिंदुओं पर लागू होता है, वो है the concept of Brahma and Atma. और इस कॉन्सेप्ट को ही एक्सप्लेन किया जाता है शुरुआती स्क्रिप्चर्स में, जिन्हें कि श्रुति साहित्य, श्रुति परंपरा कहते हैं, और इसमें वेद, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद आते हैं। अल्टीमेटली उपनिषद तक आते आते ये एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चंस खत्म हो जाते हैं और हमें शांति मिलती है। लेकिन इन सारे एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चंस के ख़त्म होने के बाद जो सेकंड कैटेगरी शुरू होती है, वहाँ से स्मृति साहित्य आता है, जिसमें इन डीपर क्वेश्चंस को हर एक इंसान की समझ में आ सके ऐसा बनाने के लिए कहानी की फॉर्म में लाया जाता है। और that's how we conclude the first major religion of India, that is Hinduism. I hope आपको ये रिलीजन और इसमें जो हमने बातें देखी थी वो समझ में आ गई होंगी। तो इसके साथ ही एक जो हमारा रिलीजन था आज होता है कंप्लीट, जो सबसे MAJOR RELIGION था। और अब मिलेंगे हम अपनी अगली क्लास में। अगर आपकी कुछ क्वेरीज हों तो इन नंबर्स पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा हमारे Telegram चैनल को भी चाहे तो ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे फिर एक नए सेशन में, तब तक के लिए take care and bye bye, all the very best.